राजस्थान कोरटा गांव, जो शिवगंज से कम से कम 10 किलोमीटर दूर बसा है, ये एक प्राचीन काल से राजा महाराजाओं के द्वारा बसाया हुआ गांव है। इस गांव में श्री चामुंडा माता मंदिर प्रसिद्ध मंदिरों में से एक है। ये गांव क्षेत्रफल की दृष्टि से बड़ा है। विभिन्नता में एकता यही गांव की विशेषता है। लेकिन लॉकडाउन की वजह से आज मां चामुंडा मंदिर, श्री खेतलाजी मंदिर कई दिनों से बंद है। शिवगंज की सीमाओं पर श्री चामुंडा माताजी मंदिर और क्षेत्रपाल जी प्राचीन मंदिर है जो बहुत खास है। इस मंदिर से जुड़ा हुआ सैकड़ों साल का इतिहास ये गावा गवाह करता है कि आज भी मां चामुंडा साक्षात विराजमान है। यहाँ सैकड़ों बीघा में ओरण और जंगल है, जहाँ से कोई एक लकड़ी भी नहीं काट कर ले जा सकता और बाद में नाड़ी और छोटा तालाब भी है। चामुंडा माताजी मंदिर बड़े परिषद में बना हुआ है। मंदिर के बाहर कई भवन और धर्मशालाएं भी है, जहां आने वाले भक्त विश्राम करते हैं। यहाँ जो भी भक्त मान्यता लेकर सच्चे दिल से आते हैं, उनकी हर इच्छा पूरी होती है। यहाँ के स्थानीय लोगों ने बताया कि यह मंदिर पारंपरिक रूप से कई बातों को दर्शाता है, जैसे मुगल काल से लेकर आज तक कई चमत्कार हुए। यहाँ नीम का पुराना पेड़ है, नीम के पेड़ के नीचे माताजी का मंदिर है। मुगल काल में यहाँ से माताजी की प्रतिमा अल्फा माताजी पहुंचाई गई, इसलिए अल्फा माताजी का मंदिर से भी कोरटा माताजी मंदिर का संबंध है। कोरटा गांव में विशेषकर माताजी से जुड़ी बहुत बातें हैं, जो अवतार चामुंडा माता के मंदिर में विराजमान माताजी के दर्शन मात्र से हर मनोकामना पूरी होती है। राजस्थान में आओ तब माँ चामुंडा मंदिर कोटा का दर्शन जरूर करना चाहिए।